Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Prayas and Effort to Excellence. My name is Vimla Moura and I am going to start your Mathematic class Exercise 1C. अपने last lecture में हमने Exercise 1C का Question No. 1 to 6 discuss किया था. आज हम Question No. 7 से Start करेंगे. Question No. 7 is, compare each of the following pairs by putting greater or smaller in the box. आपको greater or smaller number find out करना है, number दिया हुआ है, first part 1623, 168, 363, 516. आप जो कि आपने place values पढ़ रखा है तो आप वहां से भी इसको compare कर सकते हैं, सबसे पहले write कर लीजी इनके places, 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. लेकिन हम इसको पहले भी करा चुके हैं, अगर हम इसको places नहीं भी write करते हैं, तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे? इसमें number of digit देखेंगे. हमारे first number में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 digit number है और second one is 1, 2, 3, 4, 5, 6 digit number है तो हमें पता है कि 7 digit number 6 digit number से greater होगा fourth part is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 digit number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 digit number जब दोनो 7 digit number हैं तो हम यहाँ पर क्या करेंगे left side से number को compare करना start करेंगे 8 is equal to 8, 6 is equal to 6, 6 is greater than 5 अब हम यहाँ पर देखेंगे जैसे ही 6 हमे 5 से यह greater मिला तो हमारा यह number second number से greater होगा इसको हम इस तरह भी समझ सकते हैं कि once 10, 100, 1000, 10,000 10,000 की place पर कितना है? 6 है और यहाँ पर 10,000 की place पर क्या है? यहाँ पर 10,000 की place तो सेम है लेकिन 10,000 की place चेंज है तो यहाँ पर 10,000 की place में जो number greater होगा वही आपका greater number हो जाएगा question number 80 rearrange the numbers in each part from the largest to the smallest हमें यहाँ पर numbers को arrange करना है largest to smallest that means in descending order हम पहले भी इसको पढ़ चुके हैं descending means घर्ते क्रम में बड़े से छोटे की हो तो यहाँ भी हम सेम इसी method का यूज़ करेंगे सबसे पहले हम देख लें number half digit कितने है तो यहाँ पर 4 numbers right किये गए है फर्स नमबर में 1,2,3,4,5 digit है यह भी 5 digit number इस वन इस 5 यह भी 5 digit number और यह भी इस तरह हमने देखा जब सारे numbers 5 digit number है तो हम left से compare कर लें यह देखिए 1 is equal 1,1,1 सारे number equal है 7,7,7 and 7 यह भी equal है 8,9 यहाँ पर difference आना स्टार्ट बहुत हम इसको अलग कर लें अब देखिए आप अगर हमें descending order में write करना है तो पहले हम greatest number को लेंगी तो यहाँ पर greatest number के लिए हम greatest digit 9 को पहले write करेंगे फर्स नमबर पर इसका जो second order आएगा वो क्या आएगा 8,3rd place पर 4 को write करेंगे और last one 4th place पर हम किसे इस 3 वाले number को write करेंगे जिससे हमें descending order मिल जाएगा अब answer write कर लेते हैं फर्स नमबर पर हमें क्या write करना है 17903 सिकेन वन एज 17800 थर्ड नमबर पर किसको write करना है 17400 अब आप देख रहे होंगे पहले 17 तो सब में सेम है जो थाजन और 10,000 की प्लेसे हैं लेकिन यहां पर लिखा है 903,800,400,308 तो यहां हमने देखा कि हमने largest to smallest इस नमबर को write कर लिया है आवर कुईशन नमबर नाइगी दान नमबर फूज एक्स्पेंड़ेट फॉर्म इस सिक्स्टी लाइक फोर्टी थाउजन टू थाउजन प्लस हंड्रेड प्लस 7 इन वर्स इज यह आपका मल्तिपिल चॉइस कुईशन है जो कि मैं हमेशा आपको प्रैक्टिस के लिए डाल देती हूं लेकिन कई सारे बच्चों के वेरीज हैं कि माम यह कुशन हमें समझ में नहीं आ रहा है तो मैं समझा दे रहे हूं बट मैं स्वाव आप इसे खुद से प्रैक्टिस करेंगे इसमें आपको करना क्या है सबसे पहले जो expanded form लिखा हुआ नमबर का आप उसके numbers राइड कर लीजी मैंने लास्ट के वीडियो में बताया है आप कैसे किसी expanded form को उसके numbers में write करेंगे, आप add भी कर सकते हैं और आप उसके places के accordingly write कर सकते हैं, इस तरह से जब हम expanded form से numbers write कर लें, तो उसको हम words में convert, question number 10, part 1 is, write the smallest 8 digit odd number using all odd digits, तो यहां पर अगर हम देखें, तो हमारे पास कौन कौन से digit है, जो 2 से divisible नहीं है, 1, 3, 5, 7, and 9, बट हमें smallest 8 digit number write करना है, अब हमारे पास total digit कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5, तो हम किसी digit को repeat कर लें, smallest के लिए हम smallest digit को repeat करेंगे, तो अगर हम इसको 3 odd बार लिख लें, तो हमारे पास total 8 digit हो जाएगी, तो हमारे पास दिए smallest 8 digit odd number होगा, वो क्या आएगा, 1, 1, 1, 1, 3, 5, 7, 9, यह है आपकी smallest 8 digit odd number हो गया, second part is, write the ever number in words in Indian system, अब अगर हम इसे words में write करेंगे, तो क्या हो जाएगा यह, सबसे पहले हम इसको Indian system के according comma का यूज़ कर लें, places write कर लेते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and करोर, तो हमारा words में क्या हैगा, one करोर, eleven, lakh, thirteen, thousands, five, hundred, seventy, nine, next part is, write the successor of this number in the expanded four, one करोर, eleven, lakh, thirteen, thousand, five, hundred, seventy-nine, इसके successor के लिए आप इसमें क्या करेंगे, add कर देंगे, one, क्या हैगा, nine, one, ten, carry one, one, seven, eight, और बाकी numbers, as it is, copy कर लेंगे, यह आगया, आपका successor, आफ, गिवर, इलावन, लाएट, थर्टीन, थाउज़ंड, फाइवहंड, एट्टी, यह लेकिन, यह हमारा भी क्या है, successor हमें इसको expanded form में राइट करना है, तो हम इसका expanded form कैसे राइट करेंगे, आप यहां से left side से start करेंगे, सामने जितने भी digit है, उतने 0 लगा लेंगे, यहां पर आपने देखा, किसी भी नंबर का expanded form राइट करने के लिए हम उसको उसके प्लेसेज के सम के रूप में लिख रहे हैं, इस तरह से आपका exercise 1C complete हो गया, आपका होबग होगा exercise 1C, for more videos subscribe my channel, prayas and refer to excellence and press the bell icon for latest update and if you like my videos then give a thumbs up, thank you